महादेव, जय शिव शंभु। गुरुवार और शुक्रवार दो तिथियों को अष्टमी तिथि व्याप्त है। आपको जब भी समय मिले दोनों तिथियों में से किसी भी एक दिन इस सरल और सुंदर उपाय को कर लीजिएगा। गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताया गया यह गुरुवार और शुक्रवार की अष्टमी का सुंदर उपाय है, जिसे कभी भी किसी भी दिन किया जा सकता है। परंतु आप जानते होंगे जो अष्टमी तिथि होती है वह देवी दुर्गा को समर्पित होती है और साथ के साथ और महादेव का तो हर दिन है ही। यह सुंदर उपाय आपके जीवन में जो भी धन की समस्या चल रही है, रोग संकट चल रहे हैं, कष्ट पीड़ा इत्यादि है और कहीं ना कहीं हर स्वरूप में आप दुख पा रहे हैं जीवन में, उन सभी के लिए यह उपाय सिद्धता के स्वरूप में कार्य करेगा और खुशियां परिवार में बनी रहेंगी। आप जानते होंगे जीवन में गुरुजी कहते हैं जब बहुत अधिक परेशानियां बढ़ने लग जाए तब आपको महादेव की शरण में चले जाना चाहिए और उन्हें कुछ विशेष सेवा अर्चना देनी चाहिए और अपनी मनौती महादेव के आगे कह लेनी चाहिए, जिससे कि आपकी परिस्थिति अनुकूल हो और हमेशा जो जीवन में दुख चल रहे हैं उनका निदान हो। और इन दिनों तो नौतपा चल रहा है, नौ दिन ऐसे हैं जो भीषण गर्मी से त्रासदी से जूझ रहे हैं और नवग्रह भी महादेव के आसपास जो है घूमते हैं, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो उपाय कैसे करना है ध्यान से सुनिए। आप सभी इस उपाय को महादेव के मंदिर में या घर पर जहाँ भी आपको समय मिले, जिस भी स्वरूप में समय मिले, आपको समय मिलता है महादेव के मंदिर का तो आप वहाँ जाकर करें। परंतु गर्मी चरम सीमा पर है और ख़ास तौर पर कई भक्तजन जो है सिटी की तरफ रहते हैं, शहरों में मंदिर इत्यादि दूर होता है, तो घर पर विराजमान शिवलिंग में भी करने में कोई दोष नहीं है। भले ही थोड़ा कम फल मिलेगा, थोड़ा देर से फल मिलेगा, परंतु फल मिलना ही है आप सभी को। तो आपको कैसे करना है, कब करना है उपाय ध्यान से सुनिएगा। आप सभी को जो है यह उपाय करने के लिए अपनी पूजा की थाली को तैयार कर लेना है। कोई पैसा समय इसमें लगेगा ही नहीं। सबसे पहले पूजा की थाली में आपको एक गोल बत्ती का घी का दीपक ले रखना है, साथ के साथ आपको लोटा जल का भर कर रखना है। आप जानते होंगे जल का लोटा भर के रखना अपने आप में बहुत अच्छा परिणाम देता है। साथ के साथ दीपक तो सभी कार्यों की सिद्धि कर ही देता है। तो आपको एक बेलपत्र रखना है पूजा की थाली में और एक लाल फूल और एक सफ़ेद फूल भी रखना है। साथ के साथ समी पत्ता मिल जाए तो अत्यधिक शुभ है, नहीं तो चावल का दाना भी आप रख सकते हैं। तो यही चीज़ जो है सामग्री के स्वरूप में आपको आवश्यकता पड़ेगी। मात्र शमी का पत्ता या चावल का दाना, लाल फूल और सफ़ेद फूल और मात्र एक बेलपत्र। तो आपको सभी चीज़ें पूजा की थाली में रख लेनी है और इन्हें ले जाकर आपको चले जाना है महादेव के मंदिर में। आप सभी को अगर गुरुवार को कर रहे हैं तो पीले रंग का कपड़ों का चयन करें, शुक्रवार को कर रहे हैं तो इस दिन की धातु लाल रंग की बताई जाती है, तो आप सभी इन्हीं का चुनाव करें तो अत्यधिक शुभ रहेगा। दोनों तिथियों में आप सभी संभव हो तो हल्दी मिश्रित जल से स्नान करें। देवी लक्ष्मी का जो है शरीर में किसी न किसी स्वरूप में घर परिवार में मन तन में वास होता है और परिवार में बरकत आती है। मुख्य दरवाजे पर जल का छिड़काव करें। हल्दी मिश्रित बहुत शुभ माना जाता है, नहीं तो सामान्य जल का भी छिड़काव करें। इन दिनों कोशिश करें ब्रह्म मुहूर्त में ही नवतपा में उपाय कर लेते हैं तो बहुत अधिक शुभ माना जाएगा। हालांकि पूरे दिन भर में भी कर सकते हैं। महादेव की पूजा करने के लिए आप सभी को बहुत अत्यधिक मन और तन शुद्ध कर लेना चाहिए, ऐसी मान्यता है। बाहरी दिखावे से या आडंबर से ही कुछ नहीं होता। मन और तन को अगर आप शुद्ध कर लेते हैं तो महादेव का शिव तत्व आपके जीवन में स्वतः ही घुल जाता है। तो आपको निरंतर Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का स्मरण करना है और मन और तन को शुद्ध करते हुए सभी का सुख हो, सभी का कल्याण हो, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, इस सरल से स्मरण नाम मंत्र ध्यान का स्मरण करते हुए कि सभी का कल्याण हो, आपको यह उपाय करना शुरू करना है। आप सभी को विशेष तौर पर महादेव के मंदिर में बैठ जाना है। तत्पश्चात आपकी जो सामग्री है उसे तैयार करते हुए महादेव की पूजा आराधना करने के लिए आपको निरंतर जो है महादेव तक अपना संपर्क साधना चाहिए। सरल सी विधि विधान से महादेव के निमित्त आपको प्रणाम, स्मरण, ध्यान करते हुए उपाय करना है। सबसे पहले गुरुजी कहते हैं इस उपाय को करने के लिए आपको कांता चक्र का स्मरण करना है और हरिहर का ध्यान करना है, अर्थात श्रीहरि विष्णु का भी ध्यान करना है, महादेव का भी ध्यान करना है और कांता चक्र का भी स्मरण करना है। आप जानते होंगे श्रीहरि और महादेव एक दूसरे के पूरक है, दोनों देवता एक दूसरे की पूजा से प्रसन्न होते हैं और सबसे सुंदर तिथि है। तो ऐसी स्थिति में आप सभी को श्रीहरि और महादेव का ध्यान करना है और कांता चक्र का स्मरण करना है। कांता चक्र जो है आवश्यक रूप से श्रीहरि विष्णु के हाथ में है और उससे जो है अपने आप में परम सुख मिलता है। जो व्यक्ति कांता चक्र का स्मरण करता है, कांता भगवान का ध्यान करता है। अब आप सभी को क्या करना है, सबसे पहले शिवलिंग पर जल का अभिषेक करना है साफ सच्चे मन से। उसके बाद एक दीपक लगाना है। आ, सबसे पहले कहा जाता है जल का अभिषेक ही महादेव पर करना चाहिए। अपने घर के मटके में से तांबे का या पीतल का या मिट्टी का जैसा भी है आपके पास जल का पात्र, वह लेकर शिवलिंग पर जल का अभिषेक करें। साथ के साथ आप सभी को गोल बत्ती का घी का दीपक शिव मंदिर में लगा देना चाहिए। लगाने के बाद ही आपको यह उपाय करना शुरू करना है। गुरुजी कहते हैं आपको अपने दाहिने हाथ में, ठीक है जी, दाहिने हाथ में आप सभी को यह जो है सभी चीज़ें लेनी है। आपको एक लाल फूल, एक सफ़ेद फूल, बेलपत्र और जो है समी का पत्ता। आप चाहें तो नया भी ले सकते हैं, नहीं तो बेलपत्र पुरानी अर्थात जो शिवलिंग पर चढ़ी हुई है वह भी काम में ली जा सकती है। अब जो सफ़ेद फूल वह लाल फूल है, वह कोई सा भी हो, बस इस बात का ध्यान रखें कि केतकी का फूल जो है नहीं तोड़े, यह अच्छा नहीं माना जाता। लाल फूल में आप कोई सा भी फूल गुलाब का ले सकते हैं, आ, कोई सा भी फूल ले सकते हैं और जो है सफ़ेद फूल भी आप कोई सा भी प्रयोग में ले सकते हैं। तो एक चावल का दाना या एक समी का पत्ता अपने हाथ की हथेली में ले लेना है, लाल फूल लेना है, सफ़ेद फूल लेना है और बेलपत्र अपने हाथ की हथेली में आप सभी को ले लेना है। और महादेव के सामने सबसे पहले जैसा मैंने बताया जल चढ़ाएं, दीपक लगाएं, उसके बाद यह सभी चीज़ें अपनी मनोकामना कहकर कांता चक्र का स्मरण कर कर, शिव नारायण का स्मरण कर कर माता अशोक सुंदरी के स्थान पर, अन्य जगह नहीं चढ़ाना है, गलती करने से बचें। सिर्फ माता अशोक सुंदरी का स्थान जो शिवलिंग में मोटी सी लाइन है उसी स्थान पर आपको सभी चीज़ें समर्पित कर देनी है। तो चारों चीज़ें आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर एक बार संपूर्ण समर्पण की भावना से समर्पण कर, समर्पित कर कर देखना है कि आप हे महादेव, हे माता रानी, आज दिव्य अष्टमी के दिन आपका उपाय करा है, हे शिव शंभू, हे शिव नारायण, मेरे उपाय को सिद्ध करें, ऐसी प्रार्थना करते हुए सरल सा उपाय आप प्रैक्टिकल स्वरूप में करके देखिएगा। जीवन में हमेशा ही कार्य बनेंगे, बरकत होगी और खुशियाँ आना प्रारंभ हो जाएगी। यह उपाय नहीं, एक तरफ से एक चमत्कार है। जो व्यक्ति विशेष तिथि में इस उपाय को कर लेता है वह शिव और नारायण दोनों को प्रसन्न कर लेता है और जीवन में हर तरफ से खुशी आना प्रारंभ हो जाती है। तो शिव नारायण का स्मरण कर कर, कांता चक्र का ध्यान कर कर, एक शमी का पत्ता, एक सफ़ेद फूल, एक लाल फूल और एक मात्र बेलपत्र, बस यही सामग्री की आवश्यकता है। आपको उपाय कर लेना है। एक बार में ही आपके कार्य बनने आरंभ हो जाएंगे, भले ही वह पुत्र प्राप्ति की इच्छा हो, मनचाहा प्रेम हो, अपना मकान हो, रोग संकट कष्ट पीड़ा से मुक्ति की हो, परंतु वह काम होगा, इस बात की गारंटी है। तो इस तरह से यह उपाय है, एक बार प्रैक्टिकल स्वरूप में करके देखिएगा, जीवन में हर तरफ से खुशी आना आरंभ हो जाएंगी। यह उपाय नहीं, एक तरफ से चमत्कार है। जो इस उपाय को करता है वह सब कुछ प्राप्त कर लेता है। तो इस सोमवार की अर्थात गुरुवार की अष्टमी, शुक्रवार की अष्टमी में जब समय मिले आपको दोनों तिथियों में, तभी इस उपाय को कर लीजिएगा। जहाँ विश्वास है वहाँ मेरे महादेव हैं। झोली पसारे, अपने मन की कामना कहें, काम होगा, इस बात की गारंटी है। तो इस तरह से आप सभी को इस दिव्य तिथि को छोड़ना नहीं है, उपाय करने का जो है प्रयत्न करना है। मैंने विस्तृत रूप में संपूर्ण जानकारी आपको दी है, छोटी-छोटी चीज़ों पर प्रकाश डाला है। कृपया आप भी इसी विधान से करिएगा। अभी के लिए इतना ही।